The Summer of the Beautiful White Horse, written by William Saroyan. Introduction देखिए आप। This story is about two poor Armenian boys, Aram and Mourad. ये जो कहानी है दो गरीब आर्मेनियन बॉयज़ की है। आर्मेनियन एक ट्राइब है, एक कबीला है, वहाँ के दो बच्चों की कहानी है जिनका नाम एरम और मुराद है। They belong to a tribe known for its honesty for centuries. ये जो ट्राइब है ये अपनी ऑनेस्टी, अपनी ईमानदारी के लिए सदियों से फेमस है। Both have intense longing for horse riding. दोनों ही बच्चे हॉर्स राइडिंग करना चाहते हैं, but they can't afford to buy a horse. लेकिन दोनों ही बच्चे घोड़े को नहीं खरीद सकते। So going against the family reputation, Mourad steals a white horse of a farmer. जो मुराद है वो जो रेपुटेशन है अपने घर की, अपनी फैमिली की, उसको भूलकर एक वाइट हॉर्स चुरा देता है जो जॉन बायरो का होता है। Aram is shocked because it is a stolen horse. जो एरम है वो चौंक जाता है क्योंकि एक चुराया हुआ घोड़ा है। But he discounts the charge of stealing and goes for a ride. लेकिन वो ये सब कुछ भुलाकर कि वो एक चोरी किया हुआ घोड़ा है, चोरी किया हुआ हॉर्स है, वो राइड के लिए निकल पड़ता है। One day he overhears John Byro telling Uncle Khosrow about his missing horse. एक बार वह जॉन बायरो को अंकल खोसरो से बातें करते हुए सुनता है अपने चुराए हुए घोड़े के बारे में। He gives the news to Mourad. वो सारी की सारी बातें जाके मुराद को बता देता है। देखिए जो इसमें कैरेक्टर्स हैं मैं उनके बारे में बताता हूँ। सबसे पहला है इस स्टोरी में Aram, a nine years old Armenian boy belonging to Garoghlanian family. एक नौ साल का बच्चा है एरम जो आर्मेनियन है, यानी कि आर्मेनियन ट्राइब से बिलोंग करता है और गैरोग्लेनियन फैमिली से बिलोंग करता है, यानी कि फैमिली तो है गैरोग्लेनियन और ट्राइब है आर्मेनियन। मुराद जो दूसरा कैरेक्टर है, an Armenian boy of thirteen, ये भी एक आर्मेनियन बॉय है तेरह साल का और ये बिलोंग करता है गैरोग्लेनियन फैमिली से, एरम का कजिन है। अंकल खोशरो, एरम्स अंकल, ये एरम के अंकल हैं। A crazy person with a powerful head, एक क्रेजी पर्सन है, इनका सर बहुत ही पावरफुल है। John Byro, a farmer belongs to Assyrian tribe. जो जॉन बायरो है ये एक फार्मर है, एसीरियन ट्राइब से बिलोंग करता है। नोज आर्मेनियन, और वो आर्मेनियन लैंग्वेज जानता है। नरेटर्स मदर, इसमें नरेटर की मोम भी है। इसमें स्टोरी देखिए कैसे स्टार्ट होती है। Aram and Mourad are cousins in the Garoghlanian family. जो एरम है, मुराद है, गैरोग्लेनियन फैमिली में कजिन है। An Armenian tribe which has a reputation for honesty that has been maintained by its family members for hundreds of years. देखिए ये जो फैमिली है गैरोग्लेनियन फैमिली, ये आर्मेनियन ट्राइब में है और इनकी जो फैमिली है वो काफ़ी सालों से, सैकड़ों सालों से अपनी रेपुटेशन जो ऑनेस्टी के लिए फेमस है, यानी कि जो रेपुटेशन है ऑनेस्टी को लेकर, उसको मेंटेन किए हुए है।
But the tribe is extremely poverty stricken though they never resort to unfair means to get money. देखिए जो जो ट्राइब है पूरा वो बहुत ही ज़्यादा गरीब है, लेकिन फिर भी उन्होंने कोई भी ऐसा गलत काम, ऐसी किसी भी गलत चीज़ का सहारा नहीं लिया पैसा कमाने के लिए। Both boys long to ride a horse but their poverty keeps them away from their deepest dream. दोनों बच्चे जो है ना वो घोड़ा यानी कि हॉर्स की सवारी करना चाहते हैं, लेकिन उनकी जो गरीबी है वो उनको अपने ड्रीम को पूरा नहीं करने देती है। अर्ली वन मॉर्निंग यानी कि मॉर्निंग में सुबह की बात है, लगभग जब सूरज नहीं निकलता है, रोशनी अच्छे से नहीं थी। Mourad shows up at Aram's home on a charming white horse. जो मुराद है वो एरम के घर पर एक बहुत ही सुंदर वाइट हॉर्स के साथ आता है। Aram is awestruck, Aram चौंक जाता है। He can not understand where Murad got this beautiful white horse as they do not have enough money to afford one. देखो वो यकीन नहीं कर सकता, वो समझ नहीं पाता कि मुराद एक इतना सुंदर घोड़ा कैसे ला सकता है जबकि उसके पास कोई पैसा नहीं है कि वो ऐसे एक घोड़े को भी खरीद सके। But he also can not think that his cousin, a member of the honest tribe, can ever steal. और वो इस बात को भी नहीं मानता कि उनकी जो फैमिली है, गैरोग्लेनियन फैमिली, उसका कोई भी व्यक्ति चोरी कर सकता है। यानी कि उसको यकीन नहीं होता कि जो मुराद है उसने घोड़ा चुराया है, लेकिन वो घोड़े की सवारी करना चाहता है। Also Murad is determined to keep it, और मुराद भी घोड़े की सवारी करना चाहता है, इसे रखना चाहता है। And they try their best to keep the horse a secret from others and learn to ride it. और वे दोनों ही घोड़े को छिपा कर रखते हैं और दोनों ही इस घोड़े की सवारी करते हैं। In the days of follow, आ, आगे देखिए इनके साथ क्या होता है। Both the boys take out the horse from its hiding place every morning to ride in the country yard. देखो दोनों ही बच्चे उस घोड़े को जहाँ पे ये छिपाते थे वहाँ से बाहर निकालते और इसकी सवारी करते, पूरे गांव में घूमते। मॉर्निंग में इतनी सुबह कि दूसरे लोग ना जगे हो। Though only Murad can ride the horse properly. उनमें से यद्यपि जो मुराद है वो ही घोड़े को अच्छे से चला पाता था। As he has mastered the art by having riding practice for a month before revealing his secret to Aram. यहाँ पे जो मुराद है वो पिछले एक महीने से घोड़े की सवारी करता आ रहा है। उसने ये जो सीक्रेट है, ये जो गुप्त बात है, एरम से छुपा कर रखी है। Aram tries hard to master the skill. Aram बहुत कोशिश करता है घुड़सवारी करने की, सीखने की। He is determined to learn to ride and tells Murad not to return the horse until he himself learns to ride. वो पूरी पूरी कोशिश करता है घुड़सवारी सीखने की और वो मुराद से प्रॉमिस लेता है कि वो जब तक घुड़सवारी ना सीख जाए इस घोड़े को वापस ना करे। Murad says it would take Aram a year to learn to ride. Murad कहता है कि एरम को तो घुड़सवारी सीखने में एक साल लग जाएगा। He can not keep the horse that long.
वो इतने समय तक घोड़े को नहीं रख सकता। But Aram tells him to keep it, लेकिन एरम कहता है प्लीज इसे रखो। Mourad has a special quality, Mourad के अंदर एक बहुत अच्छी क्वालिटी है, a deep understanding with all animals. वो लगभग सभी जानवरों से एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग रखता है, उनके बारे में अच्छी नॉलेज रखता है। He says I have a way with a horse. Mourad कहता है कि मुझे घोड़ों के बारे में अच्छी जानकारी है। Really he has a way with all animals and birds. Real में उसको सभी जानवरों के बारे में और बर्ड्स के बारे में अच्छी नॉलेज है। Once he was repairing the hurt wing of a young robin and whispering to it. एक बार जो मुराद है, जो पक्षी होता है रोबिन, उसकी विंग जो हर्ट हो चुकी थी उसको रिपेयर कर रहा था और उससे बातें कर रहा था, विस्परिंग कर रहा था। Mourad is considered a crazy fellow, the descendant of his crazy uncle Khosrow. जो मुराद है वो एक क्रेजी फेलो माना जाता है, एक नेचुरल डिसेंडेंट माना जाता है अंकल खुसरो का। Uncle Khosrow has a very bad temper. Uncle Khosrow है उसको गुस्सा बहुत ज्यादा आता है। And always stops people from talking by shouting. वो हमेशा लोगों को बातें करने से रोक देता है कि it's no harm, pay no attention to it. उसका फिक्स डायलॉग है। Even when his son informs him that their house is on fire when uncle is having a hair cut. एक बार अंकल अपने बाल कटवा रहा था, अपने हेयर कट करवा रहा था, तभी उसका बेटा आता है और कहता है कि पापा घर में आग लगी है। Uncle simply sends the boy away. Uncle जो है वो बच्चे को दूर भेज देता है। रिपीटिंग his famed dialogue, जो अपना फेमस डायलॉग है वो रिपीट करता है। कौन सा वाला? It's no harm, pay no attention to it. Also when John Byro, the real owner of the stolen horse, comes to Aram's house to recount his sad tale of losing his beautiful horse, uncle simply says the matter is of no use and he should pay no attention to it. एक बार जब जॉन बायरो अंकल खुसरो के घर पर आकर उसको पूरी कहानी बताता है अपने चुराए हुए घोड़े के बारे में, तो अंकल खुसरो उसको सीधी सी बात बोलते हैं कि इसका कोई फायदा नहीं है, तुम्हें इसकी तरफ ध्यान नहीं देना चाहिए। Then follow a humorous conversation, यानी कि जब उन दोनों के बीच में, अंकल खुसरो के और जॉन बायरो के बीच में बहुत ही मजाकिया बातें होती है, और लास्ट में क्या होता है, at the end of which the sad farmer stamps out the house in frustration. Last में क्या होता है कि जो अंकल खुसरो है वो गुस्से में वहां से चला जाता है। One fine day they came across John Byro. एक बार क्या होता है कि उनका सामना, मुराद का और एरम का सामना जॉन बायरो से हो जाता है। The farmer जो है, जो घोड़े का असली मालिक है, उनका सामना, यानी कि वो लोग घोड़े के साथ होते हैं और जॉन बायरो सामने से आ जाता है। Such was the boy's family famous for their honesty that the thought of his horse being stolen by the boys never crossed John's mind. जैसा कि जो मुराद है और एरम है, उनकी फैमिली फेमस है ऑनेस्टी के लिए, तो ये विचार जब जॉन बायरो के मन में आता है तो वो इस चीज़ को बिल्कुल नहीं मानता कि वो लोग उसका घोड़ा भी चुरा सकते हैं।
He was just amazed at the resemblance and said, वो तो उस घोड़े को देखकर कहता है कि I would swear it is my horse if I did not know your parents. John Byro एक ही बात बोलता है कि मैं कसम खा के कह सकता था कि ये घोड़ा मेरा है, लेकिन मैं तुम्हारी फैमिली को जानता हूँ, बहुत ही ईमानदार है, जो कभी भी चोरी नहीं कर सकती। This moving experience led the boys towards John's vineyard the very next morning. यानी कि अगली सुबह क्या होता है कि जो घटना उनके साथ हुई, जॉन वायरो से उनका आमना सामना हुआ, तो ये बेचारे चुपचाप जॉन वायरो के वाइन यार्ड में चले जाते हैं। They left the horse in the barn, ये दोनों उस घोड़े को वहां छोड़ देते हैं। After patting it and, uh, after patting affectionately, यानी कि बड़े प्यार से उसको थप थपाकर घोड़े को वहीं छोड़ देते हैं। लेटर that day, और उसी दिन बाद में क्या होता है, John seemed to be very pleased, John जो है बड़ा खुश नजर आता है। And shared the news of the return of his horse with Aram's mother, और जाके अपने घोड़े के लौटने की कहानी एरम की मॉम को जाके बताता है। The story teaches us the importance and necessity of honesty even in the face of greed and passion. देखो, कितना भी लालच हो, कितना भी पैशन हो, फिर भी जो ऑनेस्टी है वो हमारे लिए कितना मायने रखती है, हमारी लाइफ में कितनी इंपॉर्टेंस रखती है, कितनी ज़रूरत रखती है, इन सभी के बारे में ये कहानी हमें बताती है।
मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब। Thank you.